नियुआर्क में मुस्लिम व्यापारी के साथ धार्मिक द्वेश और इसलाम पर अपत्ती जनक टिपणिया करने वाला स्टुवर्ड सेल्टो वेट्स को पुलिस ने किया गिरफतार पुर्व अमेरिकीन राश्ट्रपती बरात ओमामा का है पुर्व सहयोग मैं रफीक कामदार इंदरस्थानी रिपोटर में आपका स्वाग दे बुधवार बाइस तोंबर को सोशल मेडिया पर एक्स पर पुर्व टिविटर पर और अन्य सोशल मेडिया प्लैक्फॉर्म पर अमेरिका के न्यूआर्क के वेस्ट अपर इस्ट साइड का एक वीडियो जो है काफी तेजी से वाइरल हो रहा है इस वीडियो में एक व्यक्टी देखा जा सकता है कि एक मुस्लिम व्यक्टी जो की मूल रूप से एजिप्ट का है और नियुवार्क में मुहम्मद हुसेन नाम का ये मुसलिम एक व्यापारी है इसलाम हुसेन उनके कार्टर पर काम करता है उसके साथ इस व्यक्टी ने काफी भद्दा अभद्र और धार्मिक विद्वेशवाला बरताओ किया इतना ही नहीं चारहजार फिलिस्तिनी बच्चे अभी दख हम मार चुके ये क्या काफी नहीं है ऐसी टिपणी के साथ उसने मुहम्मद हुसेन के साथ बात की इसलाम के पैगंबर नभी करीम सल्लयलाहु ने के बारे में आपती जनक टिपणी की मगर मुहम्मद हुसेन को अंग्रेजी ना आने की वज़े उसने काम मुझे आती है बगर इस पूरी बात को मुहम्मद हुसेन के जो काल्टर मालिक है इसलाम हुसेन उन्होंने इन चीजों को समझ लिया ये समूचा मामला वीडियो वाइरल होने के बाद पुलिस ने इसको गंबीरता से लिया हेट स्टॉकिंग हेट क्राइम इसलामोफोबिया के तहट इस मामले को लेकर पुलिस ने मामला दर्च किया और सुषट सेल्टोविस को गिरफतार किया तो कौन है ये सुषट सेल्टोविस आपको बता दे अमरीका के पुर्वर राश्त्रोपती बरात ओबामा के के कार्यकाल में वर्ष 2000 में वाइट हाउस क सेकुरिटी इंचार्ज भी था सेकुरिटी एडवाईजर भी था साथ ही यूए स्टेट डिपार्टमेंट के इस्राइल पैलस्टीन अफेर्स का भी ये मामला देखा करता था बरात ओबामा पुर्वर राश्त्रोपती अमरीका के और उनके साथ काम कर चुका वाइट हाउ उसका सेकुरिटी एडवाईजर इस तरह की सोच रख रहा है धार्मिक द्वेज भरी टिपणिया कर रहा है ये एक दुनिया में जो है चौकाने वाला खुलासा अमरीका से सामने आया है किस तरह से ये तमाम मामला हुआ है उसके वीडियो हम आपको दिखा रहे है और इसलाम हुसेन के पास काम कर रहे है उस मामले में इसलाम हुसेन ने कहा है कि ये तीसरी बार स्टुवर्ट सेल्डोविज ने हरकत की है ये कोई पहली बार नहीं है इसलिए इस बात को हेट स्टॉकिंग हेट क्राइम हेट स्पीच के तौर पर ही माना जाए इसलामोफोबिय तो वो महीं हो और उसमें जो बाते कही गई है वो मुझे नहीं कहने चाहिए थी जिसके लिए मैं सौरी कहता हूं माफी मांगता हूं ऐसा भी स्टुवर्ट सेल्डोविज ने कहा है मगर किस तरह से पूरी धुनिया दीरे दीरे इस्लामोफोबियों के गिरफ्त में आती जा करिए खास करके बड़े-बड़े देश उनकी व्यवस्ताओं को चलाने वाले बड़े-बड़े अधिकारी भी इस्लामोफोबियों से ग्रसीत है यह स्टुवर्ट सेल्डोविज के इस उधारन से साफ होता है कि गो कि वाई सी ही और गो कि बड़ें आता है कि अधिक साफ होता है कि गो मैं जिर नुका। नुकाए भी करते कर आörper हम एयु इस पेसदे कर लाद ट concept तॉ przy्याराओ से घाट नुकाrender है क्वास नुकार वाला सु़स्मिन सबन्स भी इचिछानецर भी भी करां भी करतों हो चरुका करें लाद लाद नुकाने हम परता हम कंट गयु थे भी पर मिंदेग को पता कि अविसे कि अविसें वीजेख के अविसे हैं वे अविसे हैं वो WR अविसे बंदेगां कि अविसे कर रवा दो इसकि आ लिसे घर टारिसम वेचिर सब्सक्राइव कोई़ें तेलित्त? झानाओ सबस्टा आप है कोईब तेलित? ट्रो रिंग परिसें तय glor How duck? झाल, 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 झा why should I go, why should I go, tell me why I should go I'm standing here, I'm an American, I have a free country, it's not like Egypt smile for me right did you rape your daughter like Muhammad did hmm did you rape your daughter like Muhammad then he's speaking English you only speak English I'm not going to I'm you don't speaking yes that's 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 see that just shows how ignorant to war cuz your Muhammad was a rapist it says in the English with holy book whom uh mum look pull muhann Muhammad. Muhammad, your prophet, you know who he is. My prophet? Yeah. He was a rapist. He raped Aisha. Does it say that in the Hadith or not? Do you know that? I do speak English. What? No English. You don't speak English? What do you speak? What do you speak? You speak Arabic? The language of the Quran? The Holy Quran? That some people use as a toilet? What do you think of that? People who use the Quran as a toilet? Does it bother you? Does it bother you? Tell me the truth. I don't speak English. You don't speak English? That's too bad. That's why you're selling food in a food cart. Because you're ignorant. But you should learn English. And it'll help you. Of course, yeah. When they port you back to Egypt. And the Muhabberat wants to interview you for being a... Goyan. Because I'm... Goyan. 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 Goyan.